वाट इस पाको स्ट्रेजर फिक्की पर्मैन बिटिंग और जन बिटिंग है जल्दी आजाओ या पहाँ, इमर्जन्सी है आगे है तुम सब मैं तुम सब को कुछ दिखाना चाहता हूँ मुझे नहीं पता है मुझे ये करना चाहिए या नहीं आप लोगों को ये अच्छा लगेगा ये क्या है सब कुछ तो बिल्कुल पहले जैसे ही है ध्यान से देखो पता चल जाएगा देखो, देखो हाँ हाँ, समझ गया शाबश पर्मैन आपने बहुत दिनों के बाद अपने दाथ साफ किये है न नहीं तुमने मुझे क्या समझ रखा है पर्मैन आप याभी हिंदे रहे है आप खुदी बता दीजिए न डिस्क देखो, डिस्क देखो, डिस्क देखो ये डिस्क, क्या ये नॉर्मल डिस्क नहीं है बर्ड मैन तुम निकम्मे हो, अपनी आँखे खोलो और ध्यान से देखो ये चमक रही है, ये एकदम नहीं है ये क्या बात हुई, आपने ऐसी बोरिंग चीज दिखाने के लिए हमें बुला है हाँ, आपके नए दिस्क बहुत अच्छी है हाँ, सच में अच्छी है जानता हूँ, ये लाजवाद है मैंने आपिया भी खरीदी है नहीं है, एकदम नहीं है ओके, अब मैंने आपको दिखा दिया है प्रेट, हम बात में मिलेंगे, चलो तुमने मेरा बुबन क्यों किया पको तुम बर्ड मैं की फीलिंग को समझ नहीं रहे हो ये नहीं डिस्क, बर्ड मैं के लिए उनका खजाना है क्यों नहीं समझते, ये उनके लिए बहुत गर्फ के बात है समझे तुम? हम सब के पास एक अपनी खास चीज होती है पाको सही कह रहे है तुम्हारा पर्मैन सेट भी तो तुम्हारे लिए पैसल है ना पर्मैन अब मैं समझ में आया और भी एक खास चीज है वो क्या है? सीक्रेट हम सब ने अपनी खास बात बता दी तुम अपनी सीक्रेट नहीं रख सकती समझी? मैं लड़ती हूँ और ने रख सीक्रेट है ये तुम्हार चांता ही नहीं था क्या मत्तों है तुम्हारा? बताओ ने क्या है वो तुम दोनों अब बस भी करो लड़ते रहते हो ओहो इतना रूर लड़का मैंने पहले कभी नहीं देखा मेरे ख्याल से तुम्हें अपनी फिलिंग्स उसे बता देनी चाहिए थी तुम क्या कर जाती हो? देखो पाको मेरे पास एक बहुत अच्छी आइडिया है आइडिया? मझे पता लगा रही होगा पाको का सीक्रेट यानि उसका खजाना क्या है पर तुम मुझाने के लिए इतने भी तब क्यों हो? अरे उसने मुझे जगडा क्या था? तो पता लगाना ही पड़ेगा ना? हाँ ठीक है अरे ये क्या चीज है? कोई इसे यहां रखकर चला गया होगा हाँ? अरे इसमें तो खट भी है लाओ मुझे देखने दो अरे ये तो पाको का लिखा है देखो तुसे ही क्या लिखा है? आज के लिए सौरी इस बॉक्स में वो चीज रखी है जो मेरे लिए सबसे स्पेशल है इसे देखते ही तुम्हें पता चल जाएगा वो स्पेशल चीज क्या है? तो शुबका में देवी क्यों चलो इसे खोलते हैं आप देखते हैं भी ये गलब लाओ ये सिर्फ मेरे लिखने के लिए है अरे अरे नहीं इसमें तो मिरर था वो तो देख रहा है मगर किस लिए था? देखो ये तो तूट गया ये ही चीज थी जो पाकों के लिए बहुत स्पेशल दी समगे उसे कहना मत किये तूट गया नहीं तो नहीं मैं तो नहीं बताऊँगा लेकिन अगर उसे पता चल गया तो क्या होगा? ओ हो मेरा खजाना को जिया? अरे नहीं बताऊ नहीं रोबोट तुम ही बताऊ न उसे नहीं नहीं मेरी तो हिम्मत ही नहीं हो रही है ओ बूबी तुम हो मैं तो खामका डर गया पोलो क्या बात है? ओ के समझ गया मैं आ रहा हूँ पाकों को मत बताना है कि मैं आने बाला हूँ वरना बहुत गड़बर हो जाएगी पिसे अगर मेरे यहां का काम जल्दी खतम हो गया तो मुझे पाकों का सामना ही नहीं करना पड़ेगा बूबी तुम किसका इंतजार कर रहे हो? कार्स को मेरी और फैकर शूरू करो कर मत पाकों किसा इंतँथ समाले की थजएकर इंते सिसक्राइ़ को कि तुछ एकर प्रम Hayır पारमで लेगे वर जार मतथा प्रमर खेञे पुभी में अचलमा की तुम समाले लेक यहा ही जिए कि लेप लेगे जाकों पूबजी यह तभी नहीं ढूँड़ पाई जो अब इस एक जली ना था जा रहा हूँ मैं जा रहा हूँ मैं जा रहा हूँ मुझे मत रखो ओ परमैन तुम कितने शर्मी ले हो कितने क्यूट हो एक मिरर भी कोई खास चीज हो सकती है बला और ऐसा मिरर कोई मिलता नहीं है क्या पेपरमैन क्या तुम ने वो खास चीज देखी आप जिसे सब पर कह रहे हैं वो नमबरे स्वाइट उपलब नहीं है सच में वो बहुत ही शर्मीला है हाँ हाँ तुमने बिल्कुछ सही कहा मगर मिरर के जरिये मैंने उसे कह दिया कि वो मेरे लिए किता स्पेशल है ओ हो परमैन तुम बहुत अच्छे हो चलो पाया जल्दी से शिप को पोर्ट तक लेचलते हैं आज मैंने ठीक से खाना नहीं खाया इस काम के लिए चार लोग चाहिए बात तो सोला ने सच कहीं मगर कौन आएगा अगर हम पाकों से पूछें तो तुम भाग जाओगे तो फिर तुम्हारा क्या फायदा तो हम और किसे बुला सकते हैं सारी मैं लेट रोगे लेकिन वो चला गया अजी बात है जब भी मैं आती हूँ वो भाग जाता है अपाया मैं बस एक पिनिटे आती हूँ हूँ इन दोनों से निपटना मुश्किल है चलो उठाते हैं इसे अब क्या क्या उठाओ उठाओ या तो मुझे छुपने के लिए कोई जगाई नहीं दिखाई दे रही है अब क्या करूँ मुझे लगता है मुझे सब कुछ बता दिना चाहिए अब मुझे शर्मिंदा कर रहे हूँ मुझे बाफ कर दो बोलो जरसल तुमारी वो स्पेशल चीज तुमारी जिंदगी से भी ज्यादर स्पेशल वो मिरर क्या तुमने देखा वो मैंने वो तोड़ दिया थोड़ दिया मुझे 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 बाफ कर दो मुझे बहुत बड़ी भूल हो गई मैंने मैंने कटी कर दी अब क्या हुआ मैंने एक अच्छे इंसान की तरह माफी तो मांग लिए ना क्या तुम मुझे उसके लिए माफ नहीं कर सकती प्लीज तो फिर तो क्या तुम मुझे कभी माफ नहीं करोगी तुम समझ नहीं रहे हो पर मैं मैं सब समझ रहा हूँ मैंने तुम्हारा special mirror तोड़ दिया मैंने तोड़ दिया वो mirror की बात नहीं है को? मेरी special चीज वो mirror नहीं है वगर उसमें जो reflect हो रहता वो है इसका क्या मतलब हुआ? अगर तु mirror में देखोगे तो क्या reflect होगा? अगर मैं mirror में देखुँगा तो वही मेरे लिए सबसे स्पेशल है यह क्या कहना चाहती है अगर मैं मिरर में ऐसे दिखूँगा तो मैं तो मुझी तो मिरर में खुद ही नज़र आऊँगा इसका मतलब है तुम कह रहा है जाती हूँ तुम कि बहुत है ही पता जाओ यहां से इरिटेटिंग तो हूँ लेकिन फिर पिर तुमारे लिए तु स्पेशल ही हूँ है ना तो मुझी तो हमेशे तुम्हे इरिटेट करना अच्छा ही लगेगा बहुत इरिटेटिंग हो तुम आँ ठीक है मैं इरिटेटिंग हूँ इस zou वो तो हूँ तुम बहुत पकाथे हो बहुत पकाथे हो मुझे तुम क्या कंपाथी हो दी कह सुमी पकावी को यह कंपाथे हो ? सुम पकाथा हो ? मुफ पकादे हो ?